नमस्कार दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 16 दिनों तक चलने वाला महालक्ष्मी व्रत भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से प्रारंभ होकर अश्विन माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि तक चलता है। मान्यता है कि यह व्रत 16 दिन तक किया जाता है, लेकिन कुछ लोग सिर्फ अंतिम दिन व्रत रखकर भी इस व्रत का पालन करते हैं। इस व्रत में अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है और 16वें दिन पूजा करके इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। इस व्रत को रखने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करती हैं और आपका घर धन्य धान्य से भर देती हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे महालक्ष्मी व्रत की कथा के बारे में, जो इस प्रकार है। प्राचीन काल में एक बार एक गांव में गरीब ब्राह्मण रहता था। वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। एक दिन उसकी भक्ति से खुश होकर भगवान विष्णु ने उसे दर्शन दिए और मनचाहा वरदान मांगने को कहा। ब्राह्मण ने कहा कि उसके घर में हमेशा लक्ष्मी का वास हो। इस इच्छा को जानने के बाद विष्णु जी ने कहा कि उसे लक्ष्मी तो प्राप्त हो सकती है, लेकिन उसके लिए उसे थोड़ा प्रयत्न करना होगा। भगवान विष्णु ने कहा कि मंदिर के सामने एक स्त्री रोज आती है और यहाँ आकर उपले थापती है। तुम बस उन्हें अपने घर आने का निमंत्रण देना। वह स्त्री ही देवी लक्ष्मी है। अगर वह स्त्री तुम्हारे घर आ जाती हैं तो तुम्हारा घर धन्य धान्य से भर जाएगा। इतना कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए। अगले दिन सुबह चार बजे ब्राह्मण मंदिर के सामने बैठ गया और जब धन की देवी माँ लक्ष्मी उपले थापने आई तो ब्राह्मण ने उन्हें अपने घर आने का निवेदन किया। ब्राह्मण के वक्तव्य को सुनकर लक्ष्मी जी समझ गईं कि ये सब विष्णु जी का किया धराया है। माता लक्ष्मी ने कहा कि तुम सोलह दिन तक महालक्ष्मी व्रत को विधि पूर्वक करो और रात दिन चंद्रमा को अर्घ दो तो मैं तुम्हारे घर आऊंगी। देवी के कहने अनुसार ब्राह्मण ने देवी का व्रत एवं पूजन किया और उत्तर की दिशा की ओर मुख करके लक्ष्मी जी को पुकारा। अपने वचन को पूरा करने के लिए धन की देवी प्रकट हुई और उन्होंने गरीब ब्राह्मण के हर संकट को दूर किया और उसके घर को सुख संपत्ति से भर दिया। बोलो माता लक्ष्मी की जय। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।